Welcome to SJ Inceptions और aquarium चैनल। आज मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ, जो है द aquarium nitrogen cycle के बारे में। एंड मैंने देखा कि इस टॉपिक के ऊपर इंटरनेट पर बहुत कम वीडियोस अवेलेबल है, और अगर हमारे इंडिया की बात करूँ तो पता नहीं क्यों, बट इंडिया में हमारे इंडियन fish कीपर्स इस टॉपिक को इतना इंपॉर्टेंस क्यों नहीं देते। बट मेरे हिसाब से aquarium fish कीपिंग का ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो मुझे लगता है कि हम सभी को इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी होनी चाहिए। एंड ये एक तरह का वाटर साइंस है, तो जितनी भी मुझे इसके रिलेटेड जानकारी है वो सारी मैं इस वीडियो के थ्रू आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। एंड मुझे लगता है कि नाइट्रोजन साइकिल क्या होता है इसके बारे में जो भी इंसान घर में कोई भी aquarium fish रखता है, भले ही एक छोटा सा fish tank भी क्यों ना रखता हो, ये साइकिल हर एक aquarium fish keeper को पता होनी चाहिए, इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए अगर अपने fish को हेल्दी रखना है या इवन मरने से बचाना है तो। अगर ये बात आप समझ लिए तो मान लीजिए आपने aquarium fish कीपिंग एक्चुअल में क्या होती है वो पूरी तरह से समझ लिया है। एंड सैड पार्ट ये है कि हमारे इंडिया में काफ़ी सारे fish सेलर्स जो fish बेचते हैं उनको भी इसके बारे में जानकारी नहीं है, पता नहीं है। तो जाहिर सी बात है fish शॉप से fish लेने वालों को भी इसके बारे में कैसे पता चलेगा। मुझे लगता है कि ज़्यादातर लोगों की aquarium हॉबी की शुरुआत एक fish शॉप में पहली fish खरीदने से होती है। तो ये उस हर एक fish सेलर का फ़र्ज़ बनता है कि इसके बारे में जानकारी ले, भले ही नाइट्रोजन साइकिल के बारे में कस्टमर्स को ना बताए, बट एटलीस्ट शॉर्ट में एक नई टैंक को साइकिल किस तरह से किया जाता है वो तो उन्हें बताए, ताकि किसी भी बिगनर की हॉबीस्ट की fish मरने से बचे। क्योंकि ये बात न्यू fish कीपर्स को, बिगनर हॉबिस्ट को पता नहीं होती है, तो उनकी फिशेस मरते रहती है, वो दोबारा fish लेकर आते हैं, फिर से fish मरते रहती है, तो डिप्रेस होके, निराश होके वो fish keeping hobby, aquarium hobby छोड़ देते हैं। एंड ऐसे चलते हमारे इंडिया में aquarium हॉबी कैसे बढ़ेगी, aquarium fish कीपिंग कैसे बढ़ेगी। इसलिए इस टॉपिक पर वीडियो बनाना मुझे ज़रूरी लगा। एंड एक्चुअली में अगर आप इस नाइट्रोजन साइकिल को डीपली समझेंगे तो ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, पेचीदा है, पर आप लोग टेंशन ना लीजिए, मैं इसको पूरी तरह से सिंपल बना के आपको समझाने वाला हूँ। सो बने रहिए अंत तक aquarium nitrogen cycle के बारे में जानने के लिए। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। तो आज का पूरा टॉपिक इस केमिकल इक्वेशन के ऊपर बेस्ड है, जिसको मैं पूरे इजी वे में आपको समझाने वाला हूँ। ये एक पूरा नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस है जो fish tank में होता है, एंड ये तीन मेन एलिमेंट्स के ऊपर डिपेंड करता है, जो है पहला ammonia, उसके बाद नाइट्राइट और उसके बाद तीसरा nitrate.
तो फिशेस जब अपने नेचुरल हैबिटेट में होती है तो नेचर ही उनको फूड खिलाती है एंड नेचर ही उस फूड के थ्रू बने fish के वेस्ट जनरेशन का वेस्ट मैनेजमेंट करती है। तो यहाँ पर यानी नेचर में fish को कोई भी तकलीफ़ नहीं होती है अपने वेस्ट से, क्योंकि नेचर उसको संभाल लेती है। nitrogen cycle यहाँ पे एकदम सही से फंक्शन करता है because nature उसको पूरी तरह से अच्छे से कंट्रोल करता है। अब बात करते हैं इसी सेम nitrogen cycle की हमारी fish tank के अंदर। तो यहाँ पर आप ही fish food खिलाते हो एंड आपको ही उससे बने वेस्ट को कंट्रोल करना होता है। वैसे तो nitrogen cycle अपने आप होने वाला प्रोसेस है, पर यह बहुत डिपेंड करता है आप पर कि ये प्रोसेस सही से होने में आप क्या रोल प्ले कर रहे हो। तो हमारे fish tank में ये nitrogen cycle इन तीन किरदारों पर चलता है, जो है सबसे पहला ammonia, उसके बाद दूसरा नाइट्राइट, देन तीसरा nitrate. नाइट्राइट और nitrate में कंफ्यूज ना होइए क्योंकि दोनों में बस आई एंड ए लेटर का डिफरेंस है एंड आपको टैंक में ए लेटर वाला चाहिए यानी nitrate चाहिए। तो अब ये पूरा प्रोसेस आपको और अच्छे से मैं समझाता हूँ। सबसे पहले आप आपके fish को फूड खिलाते हो। कोई कोई लोग ज़्यादा प्यार में ज़्यादा फूड खिला देते हैं, तो यही ज़्यादा प्यार आपके fish को मार भी सकता है, ये क्यों वो आगे आपको पता चल जाएगा। तो इसके बाद fish से वेस्ट बाहर आता है, देन जो कुछ भी बचा कुचा फूड है वो भी पानी में सड़ता है। तो इन दोनों वेस्ट से तैयार होता है ammonia, सबसे ख़तरनाक होता है जो आपके fish को हार्म कर सकता है। तो अब आता है एक bacteria जिसको बोलते हैं नाइट्रोसोमोनास bacteria, जो इस हार्मफुल ammonia को लेस हार्मफुल नाइट्राइट में ऑक्सीडाइज कर देता है। पर ammonia की तरह ये भी हार्मफुल होता है fish के लिए, इसलिए उसके बाद एंट्री मारता है beneficial bacteria जिसका नाम है नाइट्रोबैक्टर bacteria, जो इस लेस हार्मफुल नाइट्राइट को nitrate में ऑक्सीडाइज कर देता है। देन फिर से fish food खाते हैं, वेस्ट तैयार करते हैं, बचा हुआ खाना होता है वो भी सड़ के वेस्ट तैयार होता है। देन अगेन ये ammonia से नाइट्राइट और नाइट्राइट से nitrate में प्रोसेस शुरू होता है। एंड इसी तरह आपके fish tank में ये पूरी nitrogen cycle होती रहती है। एंड ये ammonia से nitrate में कन्वर्जन nitrifying bacteria करती है, इसलिए आपके टैंक में beneficial bacteria होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये ना हो तो आपके टैंक में ammonia और nitrite लेवल्स बढ़ जाएंगे, जिससे आपके fish को तकलीफ़ हो सकती है। एंड इससे आपके fish के स्किन और गिल्स भी बर्न हो सकते हैं, उससे fish की मोर्टेलिटी भी हो सकती है। अब आप सोचोगे कि ये तो अपने आप होता है और ये सही से होने के लिए आप क्या रोल प्ले कर सकते हो या इसे सही से चलाकर आप आपकी fish को कैसे हेल्दी रख सकते हो या बचा सकते हो। तो अगर आपको याद होगा कि मैंने कैनिस्टर फिल्टर के सेटअप वीडियो में आपको beneficial bacteria और बायोलॉजिकल filtration के बारे में बताया था। अगर बायोलॉजिकल filtration होगा या beneficial bacteria होगा तो ही ये साइकिल सही से चलेगा। ये पूरा nitrogen cycle बैलेंस तभी चलेगा जब आपके fish tank में beneficial bacterias होंगे।
तो अगर बेनिफिशियल बैक्टीरियाज होंगे तो ammonia और नाइट्राइट के लेवल्स कंट्रोल में रहेंगे। इसका ये मतलब नहीं कि नाइट्रेट आपके fish के लिए हार्मफुल नहीं है। आपको ये तीनों के लेवल्स चेक करने होंगे और ये तीनों को कंट्रोल में रखना होगा। तो बेनिफिशियल bacteria आपके ammonia और नाइट्राइट को संभाल लेंगे, तो नाइट्रेट को आप कैसे कंट्रोल करोगे, इसके लिए आप क्या कर सकते हो। तीनों में से अगर एक भी स्पाइक होता है तो फिशेस के लिए डेंजरस है, इसलिए आपको ये लेवल्स कंट्रोल में रखने के लिए पार्शियल वाटर चेंजेस करने होंगे टाइम टू टाइम। उसके बाद आप आपके टैंक में लाइव aquarium plants भी ऐड कर सकते हो जो नाइट्रेट लेवल्स को कम करने में हेल्प करते हैं। Then अगर आपके पास कैनिस्टर फिल्टर है तो उसमें bio media रखिए, जैसे ceramic rings, bio balls, lava rocks, जो beneficial bacteria को कॉलोनाइज करेंगे। Bio media को सही ऑर्डर में रखना भी इंपॉर्टेंट है और ये ऑलरेडी मैं कैनिस्टर फिल्टर सेटअप के वीडियो में बता चुका हूँ। Then अगर आप टैंक में rocks या gravel रखेंगे तो उससे भी beneficial bacteria सेटल होंगे। बहुत लोगों की फिशेस मर जाती है और शायद उनको पता नहीं होता है कि अनबैलेंस nitrogen cycle के कारण भी ऐसा होता है। आप चाहे टेम्परेचर सही रखो, पीएच सही रखो, पर अगर ये साइकिल बैलेंस नहीं रही तो पूरा काम बिगड़ सकता है। aquarium वाटर के ammonia, nitrite और नाइट्रेट लेवल्स को चेक करने के लिए टेस्ट किट्स भी आते हैं। अगर आपके टैंक की nitrogen cycle सही चल रही है तो दोनों के लेवल्स यानी ammonia और नाइट्राइट के लेवल्स कम दिखेंगे टेस्ट किट के थ्रू, या अगर ammonia और नाइट्राइट के लेवल्स ज़ीरो दिखा रहा है then पूरा साइकिल परफेक्टली चल रहा है। तो अब बात करते हैं कि एक नई fish tank को किस तरह से साइकिल कर सकते हैं या किस तरह से साइकिल किया जाए। तो मोस्टली बिगिनर्स की फिशेस मर जाती है जब वो पहली बार fish tank रखते हैं, क्योंकि आइदर उनकी टैंक साइकिल नहीं होती है या उन्होंने ज़्यादा फिशेस ऐड कर लिए होते हैं। Nitrogen cycle वैसे तो दिखता नहीं है, पर एक सडन ammonia स्पाइक दिखता है। एंड I am sure आप सभी हॉबीज़ ने कभी ना कभी आपके टैंक क्लाउडी होता देखा है, तो वो एक तरह का स्पाइक ही होता है। जैसे कि आप ये टैंक देख रहे हो, अगर इस पूरे टैंक में इन सारे फिशेस का बायोलोड लेने के लिए इनफ nitrifying bacteria नहीं होगा तो ये सारे फिशेस पर जो है प्रॉब्लम हो सकता है एंड इनकी मोर्टेलिटी हो सकती है। इसलिए इन सारे फिशेस के लिए beneficial bacteria होना बहुत ज़रूरी है ताकि इनका वेस्ट संभाल पाए। नई fish tank को प्रॉपरली साइकिल होने के लिए कम से कम तीन से छः हफ्ते लगते हैं और ये आप पर भी डिपेंड करता है। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि कोई नई fish tank बनवा रहा है तो उसमें फिशेस ज़्यादा स्टॉक ना कीजिए, क्योंकि जितना लोड बढ़ेगा उतना ammonia बढ़ेगा और आपके टैंक में nitrifying bacteria इतने जल्दी नहीं आ सकती। तो आपकी नई fish tank को कैसे साइकिल करें या आपको कैसे पता चलेगा कि beneficial bacteria आपके टैंक में आ गई है?
अगर आप बिगिनर हो यानी पहली बार fish रख रहे हो, घर में fish tank रख रहे हो, तो कम से कम fish रखिए, एक जोड़ी या दो जोड़ी fish रखिए। 90% नए हॉबिस्ट यानी बिगिनर्स की fish इसलिए ज़्यादातर मर जाती है क्योंकि उन्होंने टैंक को शुरू में ज़्यादा स्टॉक कर लिया होता है। फिर उतने सारे फिशेस के वेस्ट से, उनके बचे कुचे फूड से इतना ammonia बढ़ जाता है और उसको कम करने के लिए beneficial bacteria होता ही नहीं है एंड अल्टीमेटली फिशेस मर जाती है। इसलिए बिगिनर्स को टैंक साइकिल करना बहुत ज़रूरी है। तो नए टैंक में फिशेस ऐड करने के बाद उन्हें बहुत कम फूड फीड कीजिए। जैसे मैंने आपको कहा था कि beneficial bacteria को तैयार होने में तीन से छः हफ्ते लगते हैं, तो आपको ऐसा क्यों करना है? तो मान लीजिए कि अगर आपने आपके नए fish tank में ज़्यादा फिशेस स्टॉक कर दिए या आपके फिशेस को ज़्यादा fish food खिला दिया, तो इन दोनों से जो वेस्ट तैयार होगा, यानी फिशेस जो वेस्ट तैयार करेंगे और बचे हुए फूड से जो वेस्ट तैयार होगा, उससे इतना ammonia तैयार होगा और उसे खाने वाला beneficial bacteria आपके पास रहेगा ही नहीं। इसलिए आप नई fish tank में चाहे तो लाइव बेनिफिशियल nitrifying bacteria खरीद सकते हो, जिससे आपका टैंक अच्छी तरह से और जल्द साइकिल हो सकता है। Beneficial bacteria के अलावा आप आपकी नई टैंक में लाइव aquarium plants भी ऐड कर सकते हो, जो भी यूज़फुल रहेगा एंड उनका यूज़ मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, because plants ammonia और nitrate लेवल्स को कम करेंगे, उन्हें यूज़ करके वो अपने नए लीव्स तैयार करते हैं। तो फाइनली आपकी नई fish tank cycle हुई है या नहीं है आपको कैसे पता चलेगा? तो उसके लिए जैसे कि मैंने आपको कहा था, आपको टेस्ट किट्स लेना पड़ेगा। टेस्ट किट के थ्रू अगर आपको ammonia और nitrite लेवल ज़ीरो दिखते हैं तो इसका मतलब आपका टैंक जो है वो पूरी तरह से अच्छी तरह से साइकिल हो गया है। नई टैंक की कंप्लीट साइकिलिंग होने के लिए टाइम लगता है और ये पूरी साइकिलिंग डिपेंड करती है beneficial bacteria के ऊपर, जो इस पूरे nitrogen cycle को कंट्रोल करती है। एंड इसमें आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा, पर जब आप ये करने में सक्सेसफुल हो जाओगे तो ट्रस्ट मी आप आपके fish को एक बेहतर लाइफ और एक हेल्दी लाइफ प्रोवाइड करोगे। तो ये था aquarium nitrogen cycle के बारे में एक कंप्लीट वीडियो, जिसको मैंने जितना हो सके उतना इजी करके एक सिंपल वे में आपको बताया। ये aquarium fish keeping के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक है, जिसके बारे में बहुत कम लोगों को पता है और इसलिए आज तक मैंने देखा किसी ने ये टॉपिक ज़्यादा कवर किया नहीं है। इसलिए ये टॉपिक को कवर करते हुए इस पर वीडियो बनाना मुझे ज़रूरी लगा। आप तक इसे आसान करके कैसे बताऊँ ये ज़रूरी लगा। तो मैंने मेरे तरफ से पूरी कोशिश की है, इसलिए आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये nitrogen cycle समझ आया या नहीं, या आपको ये वीडियो कैसा लगा, या आपको इससे कुछ जानकारी मिली, कुछ सीखने को मिला या नहीं। इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं आप तक पहुंचा सकूं। इसी के साथ यह वीडियो एंड कर रहा हूं। Thank you so much for watching. Happy fish keeping and have a wonderful day ahead.